दोस्तो आज हम आपको असिजज फल के बारे में बताने जाए रहें जो यह बर्साथ के समय में आपको यह मिलता है तो उतने समय आप इस फल को खाकर के आप अपनी सारी विद्मारियों को दूर कर सकते हैं जो आपके सरीर का बूश्टर भी करेगा और आपको भी बचाएगा और आपके अंदर पानी की कमी हो गए गर्मियों तो अभी यह पूरा करेगा तो उतने समय आप इस फलत उखा करके अपनी बहुत सारी बिमारी को ठीक कर सकते हैं दोस्तों अगर आप डाक्टर मणी चैनल पर नए हैं तो डाक्टर मणी चैनल को सब्सक्राइब करें फालो करें शेयर करें ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियो हम आपके बीच में लाते रहें और आपको ज्यादे जानकारी मिलती रहें दोस्तों आज हम आपको सिंहारा खाने के बारे में बताने जा रहे हैं कि सिंहारा ये मिलता कहां है और किस तरह का होता है तो उसी के बारे में आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों यह सिंहारा जो होता है यह बारसाथ के समय में यह गड़े में उसका जो जड़ होता है उसको लगा करके इसको तैयार किया जाता है तो उतने समय आप सिंहारा खा करके आप अपनी बहुत सारी बिमारियों को आप कंट्रोल कर सकते हैं और बहुत सारी बिमारियों से आप बस सकते हैं दोस्तों मार्केट में या सिंहारा जो होता है यह आपको लगभग 15-20 रुपय किलो त तो इसका परियोग अगर देली आप कर रहें तो इसे चार ये अच्छाँ आप दिन भर में तीन से चार बार अगर अगर इतना इतना परियोग कर है तो आपको बहुत सारी विमारी उसके यह हैं लगने में मददकार होता है जैसे आपको मालीजे अगर आपको यूरीन में इंफ्यक्षन है तो आप सिंगारा खा करके आप यूरीन की इंफ्यक्षन को आप सही कर सकते हैं जैसे इंफ्यक्षन होता कैसे है मालीजे आपको इस्टोन हो गया है आपके किड्नी में तो उतने समय आपका जो यूरीन रहता ह वहार उग्रूप करके आता है और आपको जलन बहुत ज्यादा होता है तो उतने समय आप कच्चा सिंहारा खा करके अपने यूरीन की समस्या को आप सही कर सकते हैं अगर आप हाइपर टेंशन के सिकार हैं ज्यादा आप सोचते हैं ज्यादा इस्ट्रेस में रहते हैं तो उतन आप इसको खा करके अपनी खासी की समझ्या को आप सही कर सकते हैं। अगर पानी की कमी हो गई है तो उतने समय भी आप सिंगारा खा करके अपनी खासी की समझ्या को सही कर सकते हैं। तो उतने समय भी आप हाई बीपी की समझ्या को आप सही कर सकते हैं। क्योंकि हाई बीपी जो होता है इसी के द्वारा हाट टैक की समझ्या होती है। तो उतने समय भी आप सिंगारा खा करके अपने हाई बीपी की समझ्या को आप पंट्रोल में रख सकते हैं। तो उतने समय भी आप सिंगारा का परियोग करें दिन में सुबह दुपार साम का परियोग आप सिंगारा के रूप में कर रहे हैं। तो उतने समय भी आप सिंगारा का परियोग करके अपने सूजन की समझ्या को आप सही कर तकते हैं। अगर आपको कम्जोरी महसुद हो रही है, तो इतने समय भी आप सिंघारा खा कर के अपने सरीर की कम्जोरी को आप दूर कर सकते हैं, क्योंकि सिंघारा में 80% तक पानी होता है, उससे आपके सरीर की जो भी energy last होती है, व symbolism कर के वो पूरा हो सकता है, जैसे आपको पानी की कमी जब हो जाती है, तो आपका सरीर एक पूरा विक्नेस हो जाता है, तो उतने समय आप पानी की समस्या को भी सही कर सकते हैं, इससे आप स्वास्त और ताजा महसूद करेंगे, तो उतने समय मान लीजिए आप पिंगारा का नित्य सेवन नहीं कर रहे हैं, तो हो सके अगर आपको मुटलब्द हो रहा है तो आप जब तक इसका सीजन है तब तक आप सिंहारा का परियोग करते रहें और इसके साथ साथ अगर आपका स्टाइम बहुत ज्यादा हो जाता है या तुरंत हो जाता है चाहे वा पूरुसरोय महिलाएं से गर्पतन तुरंत हो ज से मैं सिंहारा को कम परियोग करें जहां तक वैपा का परियोग करें और सब्सक्राइम में बें री और स मज़ता चाहे चाही घिंन करते है करते हैं आपके गटिया या ज़ाइंट में पने रगता है, तो उतने समय आप सुञचन की समच्या और गटिया की समच्या को सही कर सकते हैं दोस्तों, यही है, शिंखाआघा कहाने के फाइदे, इससे आपको क्या फायदा हो रहा है या नुक्सान हो रहा है, तो उसे के बारे में आपको बताए हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो वीडियो को लाइक सेयर करते रहेगे और ड्र मढ़ी चैनल को आप सब्सक्राइब करना न भूले। ताकि आपको नया नया वीडियो हम आपको आपके सामने लाते रहें और आपको अच्छे च्छी जानकारिया देते रहें दोस्तों आचा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो एक ला कि एनी जयुदके निए जयुदू.